आज बनने जा रही है एकदम कुरकुरी आलू की टिक्की, जो हम बाज़ार में खाते हैं, शादियों में खाते हैं ना, एकदम कुरकुरी वाली, वैसी टिक्की बनाकर तैयार कर रहे हैं। ये देखिए, सिंपल सी रेसिपी है, आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा। नमस्ते दोस्तों, स्वागत है आपका Shyam Rasoi में। तो चलिए शुरू करते हैं बनाना। आलू टिक्की बनाने के लिए हमने यहाँ 500 ग्राम उबले हुए आलू लिए हैं। आलू को हमने पहले उबाल लिया था, उसके बाद ठंडा करके फ्रिज में पाँच घंटे के लिए रख दिया था। फ्रिज में इसलिए रखा जाता है ताकि आलूओं में जो नमी है वो एकदम कम हो जाए। तो आलू हमेशा ठंडा करके ही लीजिएगा जब भी आलू टिक्की बनाएं। अब हम आलू को कद्दूकस कर लेते हैं ताकि टिक्की में आलू के कोई भी चंक्स ना रहे। जब भी आप आलू उबालें तो कुकर जब ठंडा हो जाए तुरंत उसे बाहर निकाल लीजिए चलनी में, वरना आलू ज़्यादा पानी एब्जॉर्ब कर लेते हैं। आलू को हमने कद्दूकस कर लिया है। अब हम इसमें मसाले मिलाएंगे। हमने यहाँ एक छोटा चम्मच कुटी हुई लाल मिर्च ली है। आप चाहें पाउडर भी ले सकते हो, लेकिन उससे मिश्रण थोड़ा रेडिश हो जाता है। आधा छोटा चम्मच Chaat Masala, एक चौथाई छोटा चम्मच Garam Masala डालेंगे, आधा छोटा चम्मच काला नमक और आधा छोटा चम्मच सादा नमक डालेंगे। अब हमने यहाँ पर दो हरी मिर्च ली है बारीक कटी हुई। इसकी क्वांटिटी आप अपनी पसंद के हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हो। बारीक कटा हुआ हरा धनिया डालेंगे। पहले हम मसालों को अच्छे से आलू में मिक्स कर देते हैं। ये देखिए फ्रेंड्स, आलू एकदम ठंडे थे तो इनमें बिल्कुल भी नमी नहीं है। हमने मसालों को अच्छे से मिक्स कर लिया है। अब हम इसकी बाइंडिंग के लिए चावल का आटा ले रहे हैं। आप चावल का आटा डालकर बनाएंगे तो टिक्की बहुत क्रिस्पी बनेगी। मैं यहाँ चार चम्मच भरकर चावल का आटा डाल रही हूँ। आप आलूओं में नमी के अकॉर्डिंग चावल का आटा डालिएगा। साथ ही मैं यहाँ दो बड़े चम्मच कॉर्नफ्लोर डाल रही हूँ। कॉर्नफ्लोर की जगह आप अरारोट ले सकते हैं या मैदा भी डाल सकते हैं। मैंने दो चम्मच कॉर्नफ्लोर डाल दिए हैं। अब हम टिक्की को और भी चटपटा बनाने के लिए एक छोटा चम्मच नींबू का रस डाल देते हैं और अब हम सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर देंगे और इसे एक डो जैसी कंसिस्टेंसी में ले आएंगे। ये लीजिए, हमने सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स करके इसका आटा लगा लिया है। अब हम हाथों को धोकर फिर इसकी टिक्की बनाएंगे ताकि जो आलू है वो हाथों पर चिपके नहीं और इसकी गोल और फ्लैट टिक्की बना लेंगे। छोटी बड़ी आप अपनी पसंद के हिसाब से बना सकते हो और उसे हम प्लेट पर इस तरह से गोल गोल कर लेंगे ताकि इसके किनारे भी एकदम सॉफ्ट हो जाए। तो ये हमारी एक टिक्की बनकर तैयार है। इसी तरह से हम सारी टिक्की बनाकर तैयार कर लेंगे। जितना हमने मिश्रण बनाया है उसमें हमारी ग्यारह अच्छे साइज की टिक्की बनकर तैयार हो जाएगी।
एक बैच के लिए टिक्की बनाकर हमने तैयार कर ली है। पहले हम इसे फ्राई करने के लिए रख देते हैं। यहाँ हमने एक पैन में धीमी गैस पर तेल गर्म होने के लिए रखा हुआ है। इसमें हम जितनी टिक्की आ सकती है उतनी रख देते हैं। थोड़ी थोड़ी दूरी पर रख दीजिएगा ताकि हमें पलटने में कोई भी दिक्कत ना हो। गैस की आंच को पूरे टाइम एकदम लो रखिएगा। लो फ्लेम पर बनाएंगे तो टिक्की उतनी ही कुरकुरी बनेगी। इन टिक्कियों को बिल्कुल भी टच मत कीजिए। जब नीचे से हल्का सा गोल्डन कलर दिखेगा तब हम इसे पलटेंगे। तो ये देखिए हल्का हल्का गोल्डन कलर दिख रहा है नीचे से, तो अब हम इसे पलट देते हैं। ये देखिए बहुत ही सुंदर कलर आया है और एकदम कुरकुरी दिख रही है। इसी तरह से हम सारी टिक्की पलट देते हैं। पूरे पेशेंस के साथ टिक्कियाँ बनाइएगा, बहुत बढ़िया एकदम कुरकुरी टिक्की बनेगी। इसी तरह से नीचे से भी सिकने दीजिए। और ये देखिए नीचे से भी अच्छा गोल्डन कलर आ गया है। तो मैं ऊपर से फिर से इसे सेक रही हूँ क्योंकि थोड़ा सा कम कलर आया है। ये एकदम अच्छी गोल्डन होती है तो ज़्यादा अच्छी लगती है। अब इन्हें पलट पलट कर अच्छा गोल्डन होने तक सेक लीजिए। और ये देखिए हमारी टिक्की का कलर देखिए आप, चारों तरफ से बहुत अच्छा कलर आ चुका है। अब ये परफेक्टली बन चुकी है। अब हम इन टिक्की को बाहर निकाल लेते हैं। आपको देखने से ही समझ में आ रहा है कि ये टिक्की कितनी कुरकुरी बनकर तैयार हुई है। हम इन टिक्कियों को बाहर निकाल लेते हैं। इसी तरह से हम दूसरा बैच भी फ्राई कर लेते हैं। इन्हें भी हम उसी तरह से सेक लेंगे। और ये लीजिए हमारी सारी टिक्की बनकर तैयार हो चुकी है। एकदम कुरकुरी टिक्की बनी है। इन टिक्कियों को फ्राई होने के बाद तुरंत टिश्यू पेपर पर मत रखिएगा, वरना ये थोड़ी सी सोगी हो जाती हैं, कुरकुरी नहीं रहती हैं। आप चाहें तो इन टिक्की को ऐसे ही हरे धनिए की चटनी और सॉस के साथ सर्व कर सकते हैं या इन्हें चाट के रूप में भी सर्व कर सकते हैं। इसके लिए पहले इस पर मीठा दही डालिए, फिर इमली गुड़ की चटनी, हरे धनिए और पुदीना की चटनी, इस पर काला नमक, भुना हुआ जीरा पाउडर, लाल मिर्च का पाउडर डाल दीजिए, बारीक वाली सेव आपके पास हो तो वो डाल दीजिए और हरा धनिया डालकर सर्व कीजिए। तो आपको जैसे चाहे आप वैसे इसे बना सकते हो। तो फ्रेंड्स, रेसिपी अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक शेयर कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ बेल आइकन प्रेस कर दीजिएगा ताकि मेरे आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके।